Hello Friends, Welcome to our Channel So Friends, आज किस वीडियो में हम बात करेंगे हमारी NTA UGC Net Paper 1 December 2019 से रिलेटेड जो MOOC Test Series है उसके MOOC Test 25 के बारे में तो Friends, आज किस वीडियो में हम डिसकस करेंगे Teaching Aptitude से रिलेटेड 50 MCQs को बाकि Friends, free of cost in MCQs की PDF के लिए आप हमारे Telegram Channel को join कर सकते है Telegram Channel का link आपको मिल जाएगा इसी वीडियो के नीचे description box में और साथे साथ इसी वीडियो के नीचे top comment में यानि कि इसी वीडियो के नीचे जो पहला comment होता है उसमें भी आपको हमारे Telegram Channel का link मिल जाएगा जहांपर आप link पर click करके हमारे Telegram Channel को join कर सकते है बाकी friends अगर आपको link के थ्रू कोई भी problem आती है हमारे Telegram Channel को join करने में तो आप अपने Telegram में जाकर top पर search option में जाकर हमारे channel का नाम keep learning, keep growing search कर सकते हैं जिससे हमारा Telegram Channel open हो जाएगा और वहाँ पर आप उसे join कर सकते हैं और friends आज किस वीडियो में questions को explain नहीं किया गया है explanation वाली आपको हमारे channel पर और भी videos मिल जाएंगी, आप वो videos भी देख सकते हैं, उसके लिए आप हमारे channel पर playlist चेक कर सकते हैं या फिर friends explanation के लिए Teaching Aptitude के notes की PDF से related एक video हमारे channel पर already आपको मिल जाएगी, उस video के तुरू आप Teaching Aptitude के notes download कर सकते हैं और friends उसका link भी हमने आपको provide करवा दिया है इसी video के नीचे description box में और इसी video के नीचे top comment में और friends आज किस video में questions थोड़े long हो सकते हैं, लेकिन इन long questions से आपके काफी points अच्छे से clear हो जाएंगे तो friends आज किस video में आप questions के साथ-साथ भी answer कर सकते हैं जहां पर आपको हर एक question का answer करने के लिए 10 second का time मिलेगा और friends जब आपकी screen पर आपको timer show होगा उस time आपको answer करना होगा और friends options आपको खुद read करने हैं या फिर आप हमें इसी video के end में comment करके बता सकते हैं कि आपने total questions में से यानि कि 50 questions में से कितने questions को correct mark किया है आज का मारा पहला question है question number one what are the characteristics of good teaching यानि कि अच्छे सिक्षन के लक्षन क्या है number one है friends matter of drawing out यानि के लंबे समय तक का विश्य number second है training of the education यानि के शिक्षा का प्रशिक्षन number three matter of adjustment यानि के समायोजन का विश्य number four preparation for life यानि के जीवन की तियारी number five causing to learn यानि के सीखने के कार number six professional activity यानि के website गतिवीधी या फिर number seven giving guidance यानि के friends mark दरश्यन देते हुए so friends code आप अपनी screen पर देख सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे हमें correct code बता सकते हैं comment करके और friends answer करने के लिए आपके पास 10 second का time होगा so friends इस question का correct answer है option B all of these यानि के ये सभी characteristics है good teaching के question number second friends the concept of the teachable movement was popularized by whom in his 1952 book human development and education यानि के friends अपनी 1952 की पुष्टक मानव विकास और शिक्षा में किसके द्वारा शिक्षण की अबधारना को लोगप्रिय बनाया गया था यानि के friends एक अन्योजित अवसर है जो कक्षा में उत्पन होता है जहां एक शिक्षक के पास अपनी चात्रों को अन्तवरिष्टी प्रदान करने का मौका होता है शिक्षा में एक डैश वह समय है जिस पर किसी विशेश विशे या विचार को सीखना संभव या असान हो जाता है सो फ्रेंट्स वो है option D teachable moment यानिके शिक्षण ये शन फ्रेंट्स question number four है which are the teacher centered methods यानिके फ्रेंट्स शिक्षक के इंदरित तरीके कौन से है number one talking, number two explaining, number three showing, number four questioning, number five है फ्रेंट्स note making यानिके प्रेशन करना सो फ्रेंट्स code आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और correct code बता सकते हैं इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके 10 सेकेंड के अंदर सो फ्रेंट्स correct code है option D all of these यानिके फ्रेंट्स ये सबी teacher centered methods है question number five है which are the student centered methods यानिके फ्रेंट्स चातर के इंदर तरीके कौन से है number one reading for learning यानिके सीखने के लिए पढ़ना, number two private study and homework number three assignments and essays, number four projects and reports, number five independent learning यानिके स्वतंतर शिक्षा number six self directed learning यानिके स्वनिर्देशित शिक्षा so friends code आप अपनी screen पर देख सकते हैं so friends इनमें से correct code है option ने all यानिके सभी यानिके friends ये सभी student centered methods है question number six है friends what are the principles of active learning यानिके friends clear section के सिधानत क्या है number one है friends auditory and tactile primacy यानिके श्रवन और सपर्ष प्रधानता number second everyone can learn यानिके हर एक सीख सकता है number three है responsive environment short sessions यानिके उत्तरदाई पर्यावर्ण लगुसत्र number four emotional development involves mastery यानिके भावनात्मक विकास में महारत का समावेश होता है number five है friends learning is by repetition allowed to fail यानिके सीखना पुन्रवरिती द्वारा है और सफल होने की अनुमती दे number six है बातचीत करें और खेल के अंत में reward दें so friends code आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं so friends इनमें से correct code है code D so friends code D के कहता है कि number one second third fourth fifth sixth यानिके यह सभी statement correct है यानिके यह सभी है principles of active learnings question number seven friends what are the six basic elements that affect the quality of education यानिके फ्रेंट छै बुनियादी तत्व कौन से हैं जो शिक्षा की गुनवत्ता को प्रभावित करते हैं so friends number one है the teacher and teaching methods यानिके शिक्षक और शिक्षन वीधिया number second educational content यानिके शैशिक सामगरी number third learning environment यानिके सीखने का वातावन number four school management यानिके स्कूल पर भंधन number five preconditions for pupils यानिके विधारतियों के लिए पूरवशर्थ number six peer pressure यानिके सह कर्मी का दबाब number seven funding and organization यानिके धन और संगठन so friends code आप अपनी screen पर देख सकते हैं so friends इनमें से correct code है code D so friends code D का कहता है कि number one second third fourth fifth और seventh ये सभी friends six basic elements है जो शिक्षा की गुनवत्ता यानिके quality of education को परभावित करते हैं so friends इनमें से number six peer pressure यानिके सह कर्मी का दबाब इन six basic elements में शामिल नहीं है so friends next question है question number eight what are the important objectives of teacher education यानिके शिक्षक शिक्षा के महत्तपुन उदेशे क्या है number one है friends imparting an adequate knowledge of the subject matter यानिके विशे वस्तु का प्रियापत ग्यान प्रापत करना number second है equipping the prospective teachers with necessary pedagogic skills यानिके friends प्रत्याशित अध्यापकों को आवशक शैशने कोशल से समवारना number third है developing proper attitudes towards teaching यानिके friends शिक्षण के प्रती उचित द्रिश्टिकों विक्सित करना number four है enabling the teacher to acquire understanding of child psychology यानिके बाल मनोविज्यान की समझ हासिल करने के लिए शिक्षक को शक्षम करना number five है friends enabling teachers to understand the significance of individual differences of child and to take appropriate steps for their optimum development यानिके friends शिक्षकों को बच्चे के विक्तिगत अंतर के महत्व को समझने और उनके इस्टतम विकास के लिए उचित कदम उठाने में सक्षम बनाना so friends code आप अपनी screen पर देख सकते हैं और correct code गैस कर सकते हैं so friends इनमें से correct code है option है जहांपर option A के according number one statement second third fourth fifth यानिके ये पांचो statements correct हैं जहांपर friends ये important objectives हैं teacher education के question number nine friends what are the characteristics of a highly effective learning environment यानिके एक अत्यादिक प्रभावी शिक्षन परियावरण के लक्षन क्या है number one है friends assessment is persistent authentic transparent and never punitive यानिके friends आकलन लगातार प्रमानिक पारदर्शी और कभी दंडात्मक नहीं होता है number second है there are constant opportunities for practice यानिके अभ्यास के लिए लगातार अफसर है number third ideas come from a divergent sources यानिके विचार एक भिन श्रोतों से आते हैं number four है friends the students ask the questions good questions यानिके चातर प्रशन पूछते हैं अच्छे प्रशन so friends code आप अपनी screen पर देख सकते हैं so friends इनमें से correct code है code C code C क्या क्याता है कि first second third fourth यानिके ये सभी statements correct है यानिके चारो characteristics हैं एक highly effective learning environment के so friends हमान next question है question number 10 what are the merits of memory level teaching यानिके समरिती स्थर शिक्षन के गुण क्या है number one है friends the role of the teacher is important in this level of teaching and he is free to make choices of subject matter, planet and can present it at will यानिके friends अध्यापन के स्थर में शिक्षक की भूमी का मात्यबून होती है और वह विश्य वस्तु के विकल्प बनाने के लिए स्वतंत्र होता है उसकी योजना बनाता है और उसे इच्छानुसार प्रस्तुत कर सकता है number second statement है memory level teaching acts as the first step for understanding and reflective levels of teaching it is prerequisite for understanding level teaching यानिके friends memory स्थर स्थिक्षन, स्थिक्षन के चिंतन शिल और चिंतन शिल स्थरों के लिए पहला कदम है यह स्थर स्थिक्षन को समझने के लिए पुरव अवशकता है तो friends आपको बताना है इनमें से correct statement कौन सी है जहांपर friends code आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं सो friends इस question का correct answer है option C जहांपर friends option C code क्या कहता है कि दोनो statements correct है यानिके दोनो merits है memory level teaching के question number 11 है friends mark the correct statement या फिर statements about reflective level of teaching यानिके शिक्षन के चिंतन शील स्थर के बारे में सही कतन को चिनित करें number one statement है it is highly thoughtful and useful यानिके यह है अत्यदिक विचारशिल और उपयोगी है number second a student can attain this level only after going through memory level and understanding level यानिके एक चातर समरिती स्थर और समझ के स्थर से गुजरने के बाद ही इस स्थर को प्रापत कर सकता है number third friends teaching at the reflective level enables the students to solve the real problems of life यानिके चिंतन शील स्थर पर शिक्षन चात्रों को जीवन की वास्तविक समस्याओं को हल करने में शक्षम बनाता है number four friends the role of the students is quite active यानिके चात्रों की भूमी का काफी स्क्रिय है number five friends reflective level of teaching is that which is problem centered and the student is busy in original imagination यानिके friends शिक्षन का चिंतन शील स्थर वह है जो समस्याओं के इंदरित है और चात्र मूल कल्पना में वियस्त है number six statement है at this level emphasis is laid on identifying the problem defining it and finding a solution to it the student's original thinking and creative abilities develop at this level यानिके friends इस तर पर समस्याओं की पहचान करने उसे परिभाशित करने और उसका समाधान खोजने पर जोर दिया जाता है चात्र की मूल सोच और रचनात्मक शमता इस तर पर विक्सित होती है तो friends आपको correct code guess करना है तो friends correct code है code A, code A क्या कहता है कि first, second, third, fourth, fifth, sixth यानिके ये सभी statements correct है reflective level of teaching के बारे में यानिके शिक्षन की प्रकरती और विशेष्टाएं क्या है number one, teaching an interactive process teaching is an interactive process between a teacher and his pupils it is carried for the attainment of some goals and objectives यानिके शिक्षन समवाधात्मक पर की रिया शिक्षन एक शिक्षक और उनके विदार्तियों के बीच एक समवाधात्मक पर की रिया है ये कुछ लक्षय और उदेशयों की प्रापती के लिए किया जाता है number second statement है teaching is a social process in which teacher applies his profession skill on a student यानिके शिक्षन एक समाजिक पर की रिया है जिसमें शिक्षक एक छातर पर अपने पेशी के कोशल को लागू करता है number third statement है friends teaching a biopolar process according to the eminent educationist Adams teaching is a biopolar process it's a one policy teacher and another is student teacher brings desired changes in the behavior of the pupils by the influence of his own personality and pupil is influenced by following him in this way both teacher and student are engaged actively यहनके friends द्री द्रूबी परकीरिया को सिखाना प्रख्यात शिक्षाविद एडम्स के अनुसार शिक्षन द्री द्रूबी परकीरिया है इसका एक द्रूब शिक्षक है और दूसरा चातर है शिक्षक अपने स्वाई के व्यक्तित्व के परभाव से विधार्तियों के विवार में ब्वान्चित परिवरतन लाता है और उनके अनुसरन में शिक्ष्य परभावित होता है इस तरह शिक्षक और चातर दोनों स्क्रियर रूप से लगे हुए है नम्ब four friends statement है important role, any teaching learning process which is devoid of environment can't be called good teaching, यहनके friends, त्री धुरूविय परकिरिया के रूप में शिक्षन, शिक्षन एक त्री धुरूविय परकिरिया है, इसके तीन घटक है, जहांपे पहला घटक है शिक्षक, दूसरा शिश्य और तीसरा वाताबरन, पर्यवन एक महत्यपूर्ण भूमी का निवाता है, कोई भी शिक्षन परकिरिया जो पर्यवन से रहित है, को अच्छा शिक्षन नहीं कहा जा सकता है, तो friends, आपको correct code बताना है, तो friends, correct code है, code A, so friends, code A कहता है कि यह सभी statements correct है, यानि कि यह सभी nature और characteristics है teaching के, question number 13 है friends, माग the correct statement या फिर statements about teaching, यानि कि शिक्षन के बारे में सही कतन को आपको चिरित करना है, number one statement है friends, teaching बहुत art and science, यानि कि शिक्षन कला और विज्ञान दोनों है, number second है, teaching is a purposeful and goal directed, which ends at desired changes of learners behavior, यानि कि फ्रेंड शिक्षन एक उतेश्यपून और निर्देशित लक्षे है, जो शिक्षार्थियों के विवार के वांचित परिवर्तनों पर समापत होता है, number third statement है friends, teaching is a diagnostic as well as remedial process, the teacher first of all find out the weakness of the student and then suggest the remedial measures, यानिके friends, शिक्षन निदान के साथ साथ उपचारात्मक पर कीरिया भी है, शिक्षक सबसे पहले चातर की कमजोरी का पता लगाते हैं, और फिर उपचारात्मक उपायों का सुझाव देते हैं, तो friends, code आप अपनी स्क्रिन पर देख सकते हैं, और correct code बता सकते हैं, तो friends, correct code है, code A, code A का कहता है कि number one, second, third, ये तीनों statement correct है, teaching के बारे में, question number 14 है friends, which of the following variables are included in the teaching process, यानिके शिक्षन पर किरिया में निमिली खित में से कौन से चर शामिल है, so friends, number one है, teacher, second, student, number third, sanctify, number four, instrumental methods, number five, instrumental aids, यानिके वादे यंतर, number six, classroom environment, यानिके कक्षा प्रेवर्ण, number seven, test books, या फिर contact, so friends, आपको बताना है, वो कौन से variables हैं, जो teaching process में शामिल हैं, इन course के थुरू, so friends, correct code है, code D, code D का कहता है कि, number one, second, fourth, fifth, sixth, seven, so friends, ये वो variables हैं, जो की teaching process में शामिल हैं, so friends, इन में से number three, 75, यानिके पवित्र करना, ये variable teaching process में शामिल नहीं है, so friends, question number 15 है, what are the maxims of teaching, number one है friends, from simple to complex, यानिके सरल से जटल तक, number second, from concrete to abstract, यानिके थोस से अमूर्थ तक, number third, from particular to general, यानिके विशे से समान्य तक, number four, from actual to representation, यानिके वास्तविक से प्रतिनी दीतर तक, number five, from whole to part, यानिके पूरे भाग से, so friends, आपको correct code कैस करना है, तो correct code है, code A, code A का कहता है कि, all of these, यानिके ये सभी maxims of teaching है, और friends, इन points की explanation के लिए, या आप हमारे teaching aptitude के notes को पढ़ सकते हैं, so friends, next question है, question number 16, what are the characteristics of effective teaching, यानिके प्रभावी शिक्षन के लक्षन क्या है, number one, provides clear, specific expectations for assignments, यानिके असाइनमेंट के लिए, first, विशिष्ट अपिक्षाएं प्रदान करता है, number second, provides frequent and immediate feedback to students on their performance, यानिके चात्रों को उनके परदर्शन पर लगतार और ततकाल प्रतिकिरिया प्रदान करता है, number third, provides many concrete, real-life practical examples, यानिके कई धोस, वास्तिक जीवन, वेवारिक उधारन परदान करता है, number four, uses feedback from students and others to assess and improve teaching, यानिके शिक्षन का आकलन और सुधार करने के लिए, चात्रों से प्रतिकिरिया का उप्योग करता है, तो friends, आपको correct code guess करना है, तो friends, इन में से correct code है, code C, जहांपर code C के according first, second, third, fourth, ये सभी statements correct है, यानिके ये सभी effective teaching के characteristics है, so friends, next question है, question number 17, what are the nature of teaching and characteristics of teaching and teacher, यानिके शिक्षन और शिक्षक की प्रकरती और विशेशता क्या है, number one statement है friends, teaching is the process of attending to people needs, experiences and feelings, and making specific involvement to help them learn particular things, यानिके शिक्षन लोगों की जरूरतों, अनुभवों और भावनाओं में शामिल होने, और उन्हें विशेश चीजों को सीखने में मदद करने के लिए विशेश्ट भागयदारी करने की परकिरिया है, number second है, it is the continuous process, teaching is a formal and informal process, teaching is the goal-oriented process, teaching is the rational and reflective process, teaching is the interactive process, teaching occur inside and outside, it is a conscious process, यानिके फ्रेंट्स यह परकिरिया जारी है, शिक्षन एक अपचारिक और अनपचारिक परकिरिया है, शिक्षन लक्षय उन्मुक परकिरिया है, शिक्षन तर्क संगत और चिंतन शिल परकिरिया है, शिक्षन संवादात्मत परकिरिया है, शिक्षन अंदर और बाहर की और होता है, यह है एक सचेत परकिरिया है, नमबर थर्ड स्टेट्मेंट है फ्रेंट्स, टीचिंग इस टास्क औरियंटेट प्रोसेस, टीचिंग फेसिलिटेट लर्निंग, इस टीमिलेट चाइड़ लर्नर्स, टीचिंग इस दी कॉम्बलक्स प्रोसेस, इस साइंटिफिक और अब्जरवेशन, टीचिंग इस हाईली डॉमिनिटेड बै कॉमिनिकेशन, यनिके फ्रेंट्स, शिक्षन कारेनमुखी परकिरिया है, शिक्षन से सीखने में सुविधा होती है यह बाल सीखने वालों को उतेजित करता है शिक्षन जटल प्रकिरिया है इसका विज्ञानिक और अवलोकन होता है संचार में शिक्षन का अत्यदिक वर्चस्व है तो फ्रेंट्स आपको इस question का correct answer बताना है तो फ्रेंट्स इस question का correct answer है option A जहांपर option A code कहता है कि first, second और third यानिकि ये तीनों statements correct है तो फ्रेंट्स नेक्स्ट कुषन है question number 18 यानिकि शिक्षन के उदेश्य क्या है number one reference to bring desired changes in pupils यानिके विदारतियों में वांचित परिवर्तन लाने के लिए number second to shape behavior and conduct यानिके वेवार और आचरन को अकार देने के लिए number third acquisition of knowledge यानिके ग्यान हासिल करना number four to improve the learning skills of students यानिके चात्रों के सीखने के कोशल में सुधार करना number five formation of belief यानिके विश्वाष का गठन number six to provide a social and efficient member to the society यानिके समाज को एक समाजजिक और कुशल सुधा से परदान करना so friends आपको correct answer बताना है इस question का तो correct answer है friends यानिके correct code है code B code B का कहता है कि ये सभी statements correct है यानिके सभी objectives है teaching के so friends question number 19 है what are the basic requirements of teaching यानिके शिक्षन की बुनियादी आपशक्ताएं क्या है इस question का correct answer है option E all of these यानिके ये सभी teacher learner subject और environment यानिके option A, B, C, D ये सभी basic requirements है teaching के यानिके इस question का correct answer है option E all of these question number 20 है friends what are the characteristics of adult learners यानिके friends व्यस्क शिक्षारतियों के लक्षन क्या है तो friends options आप अपनी screen से read कर सकते हैं और correct code हमें इसी वीडियो के नीचे comment करके बता सकते हैं और friends इस question के answer के लिए आपके पास 25 second का time होगा इस question का correct answer है option E all यानिकि ये सभी adult learners के characteristics है so friends हमाँ next question है question number 21 what are the main causes of individual differences यानिके friends व्यक्तिगत मत भेदों के मुखे कारण क्या है so friends options आप अपनी screen पर देख सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे answer कर सकते हैं 15 second के अंदर लिए so friends इस question का correct answer है option C both A and B so friends question number 22 है what are the operational characteristics of learning environment यानिके सीखने के बातावन की परिचालन विशेष्टाएं क्या है number one organizational model departmental integrated academy small school यानिके friends संगठनात्मक model भिभागिये एक इकरित अकादमी छोटा विदाले second statement है friends curriculum the subjects comprising a course of study यानिके पाठेक्रम अध्यन के पाठेक्रम को शामिल करने वाले विशे number 3 assessment यानिके आकलन number 4 partnerships and mentoring यानिके साजिधारी और सला number 5 attendance number 6 teacher certification यानिके शिक्षिक परमानी करन number 7 staffing number 8 non institutional homeschooling unschooling number 9 structure यानिके स्रंचना number 10 schedule यानिके कारेक्रम so friends in course के तुरू आपको बताना है कि learning environment के operational characteristics कौन से हैं so friends correct code है code d यानिके all of these ये सभी learning environment के operational characteristics हैं so friends question number 23rd है a dash is a web based platform which provides unlimited number of students worldwide with a chance of distance education with the best institutes in the world यानिके friends एक dash एक web अधारित platform है जो दुनिया भर में सबसे अच्छे संस्थानों के साथ दुरस्त शिक्षा के अवसर के साथ दुनिया भर में सीमित संक्या में छात्रों को परदान करता है so friends वो है option D MOOC यानिके massive open online course question number 24 है friends mark the correct statement या statements about massive open online course in short में MOOC जहां पर friends number one statement है an online course aimed at unlimited participation and open access via the web यानिके web के माध्यम से असीमित भागेदारी और खुली पहुँच के उदेशे से एक online प्राथेकरम number second MOOCs provide interactive course with user forums to sport community interactions among students यानिके MOOC चात्रों के बीच समुदाइक संपर का समर्थन करने के लिए उप्योग करता मंचों के साथ परस्पर समवादात्मत पाथेकरम परदान करता है number third professors and teaching assistants along with the study course material and video lectures यानिके अध्यन पाथेकरम सामगरी और वीडियो व्याख्यान के साथ साथ प्रोफेसर और शिक्षन साहिक number four statement है quizzes और assignments के लिए immediate feedback provide करना तो friends आपको बताना है MOOC के बारे में इनमें से कौनसी statements correct है so friends correct code है code यानिके code के according first, second, third, fourth यानिके ये सभी statements correct है so friends question number 25 है swim प्रभा के बारे में the DTH यानिके direct to home channels shall cover the following यानिके DTH channels क्या cover करते है number one higher education number second, school education 9 to 12 levels number third, curriculum based courses that can meet the needs of lifelong learners of Indian citizens in India and abroad इनके पाठेकरम आधारित पाठेकरम जो भारत और वीडेशों में भारतिय नागरिकों के जीवन बरके सीखने वालों की जुरूरतों को पूरा कर सकते है number four, providing employment opportunities for all is the single most effective means of tackling poverty and social exclusion यानिके सभी के लिए रोजगार के अपसर परदान करना गरीबी और सामाजिक भाइशकार से निपटने का एक मातर सबसे प्रभावी साधन है number five statement है friends, assist students class 11th and 12th prepare for competitive exams यानिके छात्रों जहांपर ग्यार्मी और बार्मी कक्षा की साहता से प्रतियोगी प्रिक्षाओं की त्यारी करते है so friends आपको correct code guess करना है तो इन में से correct code है code C code C का कहता है कि first, second, third और fifth ये statements correct है यानिके स्वाइम प्रभा के DTH channels इन सभी को cover करेंगे so friends इन में से incorrect statement है statement 4 question number 26 है friends, mark the correct statement या फिस statements about SWAM number one statement है friends, SWAM is a program initiated by government of India and designed to achieve the three cardinal principles of education policy which assess equity and equality यानिके friends, SWAM भारस सरकारद्वारा शुरू किया गया एक कारेकरम है और इसे शिक्षा निती पहुँच न्याय संगत्ता और गुणवत्ता के तीन cardinal सिधानतों को प्रापत करने के लिए design किया गया है second statement है friends, the objective of this effort is to take the best teaching learning resources to all including the most disadvantaged यानिके इस परियास का उदेश सबसे अधिक वंचितों सहित सभी को सर्वोत्तम शिक्षन शिक्षन संसादन लेना है number third statement है, this is done through a platform that facilitates hosting of all the courses taught in classrooms from class 5th till post graduation to be assessed by anyone, anywhere, at any time यानिके यह एक ऐसे मंच के माध्यम से किया जाता है जिसमें कक्षा 5 से लेकर सनातक उतर तक की कक्षाओं में पढ़ाय जाने वाले सभी पार्टेकरमों की मेजमानी किसी भी समय किसी के द्वारा भी की जा सकती है तो फ्रेंस आपको समयम के बारे में correct statements कैस करनी है इन codes के through तो फ्रेंस correct code है, code एक, code एक क्या कहता है कि only first and second यानि कि ये दोनो statements correct हैं स्वयम के बारे में जहां पर फ्रेंस number third statement incorrect है ये statement इसलिए incorrect है क्योंकि class 5 की place पर आएगा class 9 यानि कि इसमें class 9 से post graduation तक को शामिल किया गया है तो फ्रेंस आपको बताने है वो चार अनुभाग कौन से है number one video lecture number second specially prepared reading material that can be downloaded और printed यानि कि विशेश रूप से त्यार पठन सामगरी जिसे download या फिर मुदृत किया जा सकता है number third statement है friends assist students class 11th and 12th prepare for competitive exams यानि कि चात्रों कक्षा ग्यार्मी और बार्मी की साहता से प्रतियोगी प्रिक्षाओं की त्यारी करते है number four statement है self assessment test through test and quizzes यानि कि प्रिक्षन और quiz के माध्यम से स्वय मुल्यांकन प्रिक्षन number five है an online discussion forum for clearing the doubts steps have been taken to enrich the learning experience by using audio video and multimedia and state of the art pedagogy technology यानिके friends शंकाओं को दूर करने के लिए एक online चर्चा मंच audio video और multimedia और अत्याधनिक शिक्षा विज्ञान प्रद्योग की कवपियोग करके सीखने के अनुभव को समरिद करने के लिए कदम उठाए गए है तो friends code आप अपनी screen पर देख सकते हैं और correct code को guess कर सकते हैं तो friends इनमें से correct code है code d, code d के according first statement, second और fourth और fifth ये चार statements correct है तो friends incorrect statement है number third statement और friends number one, second, fourth और fifth ये statements यानिके ये points स्वयम पर होस्ट के गए पार्ठे करम के चार अनुभाग में है तो friends question number 28 है n i triple t r का full form क्या है तो friends इसका full form है option C, National Institute of Technical Teachers Training and Research question number 29 है, the current SWIM platform is developed by Dash and NPTL, IIT Madras with the help of Google Incorporated and Persistent Systems Limited यानिके friends वर्थमान स्वयम, मंचकुद, Dash और NPTEL, IIT Madras ने Google Incorporated और Persistent Systems Limited की साहता से विक्सित किया है So friends, वो है option B, Ministry of Human Resource Development, in short में MHRD, अगर हिंदी में कहें तो मानव संसादन विकास मंत्राले द्वारा, जो करंट SWIM का platform है उसे developed किया गया है So friends, question number 30 है, it an indigenously designed massive open online course in short में MOOC It will host all the courses taught in classrooms from 9th till post-graduation and can be assessed by anyone, anywhere, at any time It aims to bridge the digital divide for students in electronic education याने के friends, यह एक स्वदेशी रूप से बड़े पैमाने पर खुला online पाथे क्रम तियार किया गया है यह 9 वी कक्षा से लेकर post-graduation तक्ती कक्षाओं में पढ़ाय जाने वाले सभी पाथे क्रमों की मेजवानी करेगा और किसी भी समय कहीं भी किसी के द्वारा भी पहुंचा जा सकता है इसका उदेश्य यह शिक्षा में छात्रों के लिए digital विवाजन को फैलाना है तो फ्रेंट्स आपको बताना है वो प्लेटफॉर्म कौन सा है तो फ्रेंट्स वो है option A SWEM question number 31 है friends it will provide high quality educational contents developed by experts through 32 DTH direct to home television channels with aim to bring uniformity in standards of education it will cover diverse disciplines of all levels of education in various languages it will be available to all and will be having new content of 4 hours to be telecasted 6 times a day यह शिक्षा के मान को में एक रूपता लाने के उदेश्य से 32 direct to home television channels के माध्यम से विशेशग्यों द्वारा विक्सित उच गुनवत्ता वाली शैशिक सामगरी परदान करेगी यह बिविन भाशाओं में शिक्षा के सभी स्तरों के बिविद विश्यों को कवर करेगा यह सभी के लिए उपलब्ध होगा और दिन में 6 बार टेलीकास्ट होने के लिए 4 घंटे की नई सामगरी होगी वो प्लाटफॉर्म है ऑप्शन भी स्वयम प्रभा यह संस्तानों द्वारा जारी किये गए सभी पर्मान पत्रों को पर्मानित करने के लिए शैशनिक पुरुसकारों का एक डिजिटल भंडार है डैस सीदे बोडो या फिर विशविदालियों के साथ एकिकरन करेगा जो पर्मान पत्र जारी करते हैं जो रूजगार उच शिक्षा और रिन के देशे के लिए एक डिजिटल भंडार में सत्यापित पर्मानित एक्सेस और पुनल प्रापत किये जाएंगे सो फ्रेंट्स वो है ऑप्षिन डी नैड यानि के नैशनल अकाडमिक डिपोजिटरी अगर हिंदी में कहें तो रास्ते शैशनिक संग्रस्थान कुश्च नम्र थर्टित्री है फ्रेंट्स नैशनल डिजिटल लाइबरेरी के बारे में तो फ्रेंट्स आपको बताना है ये स्टेट्मेंट ट्रू है या फिर फॉल्स ये स्टेट्मेंट ट्रू है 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 ये स्टेट्ट्रू है ये स्टेट परिक्षन परिक्षन उसी तरह से किया जाता है जैसे पेपर आधारित परिक्षन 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 यानि के फ्रेंट्स एक computer dash friction वह है जिसमें computer आपके परदर्शन स्थर के अधार पर प्रशनों की श्रेणी का चेन करता है ये प्रशन सामगरी और कठिनाई द्वारा वर्गी कृत संभावित प्रशनों के एक बहुत बड़े पुल से लिए गए है तो फ्रेंट्स वो टेस्ट है option B adaptive test यनके अनुकूली परिक्षन question number 36 है friends the choice based credit system in short में CBCS has more advantages than disadvantages what are the advantages of CBCS यनके friends choice based credit system में नुकसान की तुला में अधिक फायदे है CBCS के क्या फायदे है वो आपको बताने है so friends statement one है shift in focus from the teacher centric to student centric education यनके friends शिक्षिक के इंदृत से चातरत के इंदृत शिक्षा पर ध्यान के इंदृत करना second statement है friends credits earned at one institution can be transferred यनके friends एक संस्थान में अरजित credit को स्थानांतरत किया जा सकता है number third CBCS offers flexibility for students यनके friends CBCS चातरों के लिए लची लपन परदान करता है number four statement है difficult to estimate the exact marks यनके friends सती कंकों का नुमान लगाना कठिन है number five workload of teachers में fluctuate यनके शिक्षकों के कारेभार में उतार चड़ा हो सकता है statement six है friends demand good infrastructure for dissemination of education यनके शिक्षा के परसार के लिए अच्छे बुनियादी धान्चे की मांग number seven पर statement है friends CBCS allows students to choose interdisciplinary, interdisciplinary courses, skill oriented papers यनके friends CBCS चातरों को अंतर अनुशाशनात्मक, इंटरा अनुशाशनात्मक, पाठेकरम, कोशल उनमुक पेपर चुनने की अनुमती देता है तो friends आपको correct code guess करना है तो friends इनमें से correct code है, code भी, code भी क्या कहता है कि first, second, third और seventh ये statements correct है यानिके ये advantages है choice based credit system के So friends correct statements आप अपनी screen पर भी देख सकते हैं और friends जो statements incorrect है वो है statement 4, 5 और 6 यानिके friends ये disadvantages है choice based credit system के Question number 37 friends, dash is considered as a special course involving application of knowledge in solving, analyzing, exploring a real life situation difficult problem A dash work would be of six credits, a dash work may be given in lieu of a disciplined specific elective paper यानिके friends dash को एक विशेश पाठेकर्म के रूप में माना जाता है जिसमें वास्तिविक जीवन की स्थिति कठिन समस्य को सुल जाने, visualization करने, तलाशने में ग्यान का अनुप्रयोग शामिल है एक dash कारे 6 credits का होगा एक अनुशाशन, vicious, विकल्पिक कागज के बदले में एक dash कारे दिया जा सकता है So friends, वो है option C, प्रियोजना कारे या फिर शोध, यानि के project work और dissertation Question number 38 है friends, dash focuses on how a program was implemented and how it operates The goal of the dash is to see if the program is meeting its intended goals यानि के friends, dash इस बात पर केंदर्थ है कि एक कारे करम कैसे लागू किया गया था और यह कैसे संचालित होता है Dash का लक्ष यह है देखना है कि कारे करम अपने इच्छित लक्षयों को पूरा कर रहा है या नहीं So friends, वो है option D, process evaluation यानि के परकीरिया मुल्यांकन Question number 39 है, dash measure the program's effects and the overall effectiveness of realizing the goals of the program The most effective dash are those that occur over longer periods of time as opposed to those programs that evaluate the immediate before and after a program यानि के friends, dash कारे करम के प्रभाव और कारे करम के लक्षों को साकार करने की समगर प्रभाव श्विलता को मापते है सबसे प्रभावी dash वे है जो उन कारे करमों के विपरित अधिक समय तक होते है जो किसी कारे करम से पहले और बाद में ततकाल का मुल्यांकन करते है So friends, वो है Option Impact Evaluations यानि के प्रभाव मुल्यांकन Question No.40 Friends, Dash measures the short term impact of implementing programs The evaluation gives information how well the program is reaching its target audience The Dash is able to assess the changing attitudes and knowledge of the target audience यनके Friends, Dash कारे करमों को लागू करने के लिए अल्पकालिक प्रभाव को मापता है मुल्यांकन इस बात की जानकारी देता है कि कारे करम अपने लक्षित दर्षकों तक कितनी अचीत तरह पहुँच रहा है Dash लक्षे दर्षकों के बदलते द्रिस्टिकोन और ग्यान का आकलन करने में सक्षम है So friends, वो है Option C Outcome Evaluation यानि के परिणाम मुल्यांकन So friends, question number 41 है What are the characteristics of evaluation यानि के friends आपको बताना है मुल्यांकन की विशेशताएं कान सी है Number one statement है friends It involves assessment of all the teaching learning outcomes in terms of overall behavioral changes It goes beyond the knowledge objectives to cover skill, application, interest, attitude and appreciation objectives Therefore, the area and field of testing the stipulated objectives has been greatly increased by adopting this new term यनिके friends, इसमें स्मगर व्यवार परिवर्तिन के संदर में सभी शिक्षन शिक्षन परिणामों का मुल्यांकन शामिल है यह कोशल, आवेदन, गुरूची, दिस्टिकोन और परसंशा उदेश्यों को कवर करने के लिए ग्यान के उदेश्यों से परे है इसलिए इस नई कारेकाल को अपनाने से निर्धारित उदेश्यों के परिक्षन का शेतर और शेतर बहुत बढ़ गया है यानि कि मुल्यांकन में सावधानी पूर्वक डेटा की व्याख्या की आफशकता होती है यानि कि मुल्यांकन व्यापक है या केबल चातर की शैशनिक स्थिती से नहीं बलकि उसके विकास के सभी पहलूं से संबंदित है जिसमें संग्यानात्मक और ग्यार संग्यानात्मक दोनों पहलू शामिल है नमबर फूर स्टेटमेंट है यानि कि मुल्यांकन निरंतर है यह एक विशेश वरग या शिक्षा के चरण तक ही सीमित नहीं है तो friends आपको correct code guess करना है तो friends correct code है code D code D के according first, second, third और fourth यह चारो statements correct हैं यानि कि यह चारो statements characteristics हैं evaluation के Question number 42 है friends what are the factors affecting teaching यानिके friends शिक्षन को प्रभावित करने वाले कारक कौन से है number one educational qualification of teacher यानिके शिक्षक की शैशिक योग्यता second skills यानिके कोशल third experience of teacher यानिके शिक्षकानुभव number four class number five economic factor यानिके आर्थिक कारक number six administrative policies of school और college और university यानिके school या college का विशेविधाले की पर्शाषनिक नीतिया number seven subject matter यानिके विशेवस्तू number eight parental expectations यानिके माता-पिता की अपेक्षाएं तो friends इन में से आपको correct code बताना है तो correct code है code D code D का according all of these यानिके ये सभी शिक्षन को प्रभावित करने वाले कारक है question number 43 है friends who is the father of theory of multiple intelligences so friends वो है option D Harvard Gardner question number 44 है friends dash theory of cognitive development explains how a child constructs a mental model of the world यानिके friends dash के संग्यनात्मक विकास का सिधानत बताता है की एक बच्चा दुनिया के मानसिक model का निर्मान कैसे करता है so friends this question का correct answer है option C gene pigate question number 45 है friends this is the most apparent and measurable effect includes any new information meaning or message acquired through media consumption dash effects extend past knowledge acquisition individuals can identify patterns combine information sources and infer information into new behaviors येनके friends ये सबसे स्पस्ट और ओसत दरजे का प्रभाव है इसमें मीडिया उपभोग के माद्यम से प्रापत की गई कोई भी जानकारी अर्थ या संदेश शामिल है dash प्रभाव पिछले ज्यान अधिगरहन का विस्तार करते हैं व्यक्ती पैटर्न की पहचान कर सकते हैं सूचना सुरोतों को जोड सकते हैं और नए व्यवारों में जानकारी का पता लगा सकते हैं तो friends वो है option C cognitive यानि के संग्यानात्मक question number 46 है friends dash used in psychology education and communication holds that portions of an individual's knowledge acquisition can be directly related to observing others within the context of social interactions, experiences and outside media influences यानि के friends dash जिसका उप्योग मनोवे ज्यान, शिक्षा और संचार में किया जाता है यह मानता है कि किसी व्यक्ती के ज्यान अर जनके कुछ हिस्सों का सीधा संबंध समाजिक अंतिक्रियाओं, अनुभव और बाहर के मीडिया प्रभावों के संदर्ब में दूसरों को देखने से हो सकता है So friends, वो है option is social cognitive theory in short में SCT अगर हिंदी में कहें तो समाजिक संगयनात्म सिधान्त Question number 47 Dash brings in the element of entertainment into the classroom Dash कक्षा में मनुरंजन के तत्व को लाता है Dash is an impactful method to enhance learning that also lends learners opportunity to live the experience through empathy and internalizing values Dash शिक्षन को बढ़ाने के लिए एक परभावशाली तरीका है जो शिक्षारतियों को साहनुभूती और आंतरिक मुल्यों के माद्यम से अनुभव को जीने का अफसर देता है So friends वो है option A Roleplay Question number 48 What are the benefits of computer-based testing यानि के friends Computer आधारित परिक्षन के लाब क्या है Option A Analytics for the instructor and learner यानि के परशिक्षक और learner परशिक्षक के लिए Analytics B Uncover student thinking यानि के चातर सोच को उजागर करें Option C Helps with open-ended assessments यानि के open-ended मुल्यांकन के साथ मदद करता है Option D Value-added growth measures यानि के मुल्यवर्दित विकास उपाई So friends आपको correct code guess करना है So इन में से correct code है code 3 यानि के all of these ये सभी benefits है computer-based testing के Question No.49 What are the goals of evaluation यानि के मुल्यांकन के लक्षे क्या है Option A To clarify objectives of education यानि के शिक्षा के उदेश्यों को सपस्ट करने के लिए Option B To assess the educational value and utility of the educational program यानि के शैशिक के शैशिक मुल्या और उपयोगिता का आकलन करने के लिए program Option C To improve the skills of learning in students यानि के friends छात्रों में सीखने के कोशल में सुधार करना Option D है To identify students aspects of development यानि के friends छात्रों के विकास के पहलों की पहचान करना तो friends आपको correct code guess करना है तो correct code है friends option A All of these So friends आज का मारा last question है question number 50 जहांपर आपको true statements mark करनी है Number one statement है Teacher centered learning focus is on instructor Learner centered learning focus is on both students and instructor यानि के friends शिक्षक केंद्रिक शिक्षन में परशिक्षक परध्यान केंद्रित किया गया है शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षन में चात्रों परशिक्षकों दोनों पर ध्यान केंद्रित किया गया है Number second statement में Teacher centered learning instructor monitors and corrects every student's utterance यानिके friends शिक्षक केंद्रित शिक्षन परशिक्षक परतेक चात्र के कतन की निग्रानी और सुधार करता है जबकि learner centered learning students talk without constant instructor monitoring instructor provides feedback correction when questions arise यानिके friends शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षन चात्रों को निरंतर परशिक्षक निग्रानी के बिना बात करते है प्रशन आने पर परशिक्षक प्रतिकीरिया या सुधार परदान करता है So friends इन में से correct code आपको guess करना है तो इन में से correct code है code C Code C के according both यानिके दोनों statements correct है So friends ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने cover किये 50 MCQs आपके teaching aptitudes से related So friends next video आपको जल्दी चैनल पर मिल जाएगी So thank you friends for watching this video अगर आप कोई वीडियो पिसंद आई तो आप वीडियो को like कर सकते हैं वीडियो को share कर सकते हैं अगर आपका कोई question है तो आप हमें इसी वीडियो के नीचे comment करके पूश सकते हैं और साथ साथ आप हमारी चैनल को subscribe कर लिजिए और subscribe करने के बाद एक bell icon का option आता है आप उसे भी press कर लिजिए ताकि हम next time कोई भी नई वीडियो upload करें उसकी notification आपको मिल जाए